Hi guys, hello and welcome back to my channel love beauty on duty. Guys, आज का जो वीडियो है इसमें मैं आप लोगों को बताऊंगी कि महिलाओं में पीरियड्स या फिर मासिक धर्म के दौरान ब्लैक ब्लड डिस्चार्ज है वो क्यों होता है। महिलाओं को पीरियड्स के दौरान कई तरह की समस्याएं होती हैं। इस दौरान पेट में दर्द, शरीर में थकान और हार्मोनल बदलाव की वजह से मूड में बदलाव जैसी समस्याएं झेलनी होती हैं। वहीं कुछ महिलाओं को इस दौरान काले रंग की ब्लीडिंग होती है। पीरियड्स में ब्लैक ब्लड निकलने के कई कारण हो सकते हैं। पीरियड के दौरान ब्लैक ब्लड डिस्चार्ज को देखकर महिलाएं घबरा जाती हैं। पीरियड्स के दौरान ब्लैक ब्लड हर बार चिंता का विषय नहीं होता है, लेकिन कई बार यह कुछ बीमारियों का संकेत भी हो सकता है। पीरियड के दौरान एक आध बार ब्लैक ब्लड डिस्चार्ज होने को नॉर्मल माना जाता है, लेकिन जब यह समस्या लगातार बनी रहती है तो यह आपके लिए खतरनाक हो सकता है। इसलिए ऐसा बार-बार होने पर आपको डॉक्टर से संपर्क जरूर करना चाहिए। तो चलिए आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि पीरियड्स में क्यों आता है काले रंग का खून और क्या है इसके कारण। तो पीरियड्स के दौरान ब्लैक ब्लीडिंग होने का पहला जो कारण है वो है पीरियड्स की शुरुआत या फिर अंत में black period आना। कई महिलाओं को पीरियड की शुरुआत में यानी कि जब उन्हें पहली बार पीरियड आना शुरू होता है तब या फिर मेनोपॉज या फिर पीरियड के खत्म होने के दौरान यह समस्या हो सकती है। इस दौरान आपका फ्लो धीमा होता है, जिसकी वजह से आपके यूट्रस में मौजूद ब्लड निकलने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लेता है, जिसकी वजह से यह ब्लड लाल रंग से भूरे रंग या फिर काले रंग में बदल जाता है। पीरियड से पहले ब्लैक स्पॉटिंग का भी यही एक कारण होता है। दूसरा जो कारण है वो है वेजाइना में किसी चीज़ की मौजूदगी के कारण। पीरियड के दौरान ब्लैक ब्लड डिस्चार्ज, जिसे black period ब्लड के नाम से भी जाना जाता है, प्राइवेट पार्ट में किसी चीज़ के फंसने या फिर मौजूद होने के कारण भी हो सकता है। पीरियड्स के दौरान उन महिलाओं को भी ब्लैक ब्लड डिस्चार्ज हो सकता है जो वेजाइना में बाहरी चीज़ें जैसे कि गर्भ निरोधक उपकरण, कॉपर टी, टैम्पोन आदि का यूज़ करती हैं। इन उपकरणों की वजह से वेजाइना में संक्रमण भी हो सकता है, जिसके बाद वेजाइना में गंध डिस्चार्ज जैसी समस्या हो सकती है। अगला जो कारण है वो है मिसकैरेज के कारण। महिलाओं में मिसकैरेज के कारण भी black period ब्लड की समस्या हो सकती है। कई महिलाओं में मिसकैरेज की वजह से ग्रे या ब्राउन डिस्चार्ज हो सकता है। गर्भावस्था के पहले 20 सप्ताह के अंदर यह समस्या हो सकती है। इसके कारण आपको आगे चलकर मासिक धर्म या पीरियड के दौरान black period ब्लड निकलता है। मिसकैरेज की वजह से होने वाले इस समस्या को गंभीर माना जाता है। इसके लक्षण दिखने पर आपको एक्सपर्ट डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी चाहिए। जो कारण है वो है पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज या फिर कोई इन्फेक्शन।
गोनोरिया या फिर क्लेमाइडिया जैसे यौन संचारित संक्रमण की वजह से ब्लीडिंग और एबनॉर्मल डिस्चार्ज होता है। black period डिस्चार्ज में यह माना जाता है कि आपके यूट्रस में मौजूद पुराना ब्लड निकल रहा है। Black period blood pelvic inflammatory disease या फिर वजाइनल इन्फेक्शन के कारण भी हो सकता है। इस प्रॉब्लम में आपको रिलेशन बनाने के बाद या फिर उसके दौरान ब्लीडिंग जैसा सिम्टम है वो दिख सकता है। दूसरा, पेशाब करते टाइम आपको दिक्कत हो सकती है। तीसरा, पेल्विक एरिया में दर्द या फिर दबाव हो सकता है। पीरियड्स के बीच स्पॉटिंग हो सकती है। वजाइना में खुजली और ठंड लगने के साथ बुखार भी हो सकता है। अगला जो कारण है वो है सर्वाइकल कैंसर के कारण। पीरियड्स में ब्लैक ब्लड डिस्चार्ज होने का एक कारण सर्वाइकल कैंसर भी हो सकता है। इस दौरान आपको ज़्यादा थकान, वजन कम होना, पेशाब में दिक्कत और पेल्विक एरिया में दर्द हो सकता है। महिलाओं के गर्भाशय के सबसे निचले हिस्से में सर्विक्स होता है। इसी सर्विक्स में होने वाले कैंसर को सर्वाइकल कैंसर कहते हैं। पैंतीस से चालीस की उम्र के बाद जब महिलाओं के पीरियड्स इरेगुलर होते हैं या ब्लड ज़्यादा निकलता है तो वो इसे नॉर्मल समझकर नज़रअंदाज कर देती हैं, मगर ये सर्वाइकल कैंसर का शुरुआती संकेत हो सकता है। ये एक खतरनाक कैंसर है क्योंकि सर्वाइकल से फैलते हुए ये कैंसर लीवर, ब्लैडर यानी फेफड़ों और किडनी तक पहुंच जाता है। तो ऐसे में आपको डॉक्टर से जल्द से जल्द है वो कांटेक्ट करना चाहिए। तो गाइज़, अगर आपको एक आध बार black period की समस्या हुई है तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर यह समस्या लगातार बनी रहती है तो ऐसे में आपको जल्द से जल्द है वो डॉक्टर से ज़रूर कांटेक्ट करना चाहिए। तो मैं ऐसा करूँगी, मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहेगा। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।